नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी रेयर और एक्सट्रीमली रेयर 25 पैसे coin के बारे में, जिसमें मैंने आपको 1989 हैदराबाद मिंट के 25 पैसे की जानकारी दी और उसकी वर्तमान समय में क्या कीमत चल रही है उसके बारे में बताया, और दूसरे सिक्के की जानकारी दी उन्नीस सौ चौरासी हैदराबाद मिंट के 25 पैसे। आज की इस वीडियो में एक और 25 पैसे की जानकारी देने वाला हूं। उस वीडियो पर कमेंट आया था जिगर पटेल जी का, उन्होंने कहा था क्या 25 पैसे उन्नीस सौ सड़सठ बॉम्बे मिंट भी एक रेयर सिक्का है, तो उसको भी कलेक्ट करना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में उसी कमेंट के ऊपर ये वीडियो है। उन्नीस सौ सड़सठ के 25 पैसे की जानकारी दूंगा, थोड़ी विस्तार से चर्चा करेंगे सिक्के के बारे में और जानेंगे सिक्के की कीमत धीरे धीरे कैसे बढ़ी और आगे भविष्य में सिक्के की कीमत कहां तक जाने की संभावना है। दोस्तों, मेरे हाथ में जो सिक्का आप देख रहे हैं ये निकल धातु का ढाई ग्राम वजन का सिक्का है और ये है एक रेयर coin. अभी वर्तमान समय में सिक्के की कीमत हजारों रुपए में जा चुकी है और ये सिक्का जरूर कलेक्ट करना चाहिए अगर आप एक सीरियस coin कलेक्टर हैं, coin कलेक्शन को आप सीरियसली लेते हैं तो। बिल्कुल परफेक्ट यूएनसी कंडीशन का ये सिक्का है, ध्यान से देखें। अशोक स्तंभ की डिटेल देखें एक बार, आप सिक्के की फिनिशिंग देखें, एकदम मिंट लस्टर है सिक्के के ऊपर और एकदम जिसको हम बोलते हैं ना करारा सिक्का, वो सिक्का है ये। सिक्के पर किसी प्रकार का कोई छोटा सा भी दाग धब्बा डेंट नहीं है, एकदम परफेक्ट सिक्का है ये यूएनसी कंडीशन का। ऊपर लिखा है दोस्तों रुपए का चौथा भाग 25 पैसे। जो 25 पैसे के coin है वो एक रुपए का चौथा भाग होते हैं। तो यहां पर हिंदी में लिखा हुआ है ऊपर, नीचे 25, देखो कितना बड़ा बड़ा बिल्कुल सेंटर में बनाया हुआ है। फिर यहां पर लिखा है 25 पैसे और उन्नीस सौ सड़सठ और उसके नीचे मिंट मार्क, सबसे नीचे यहां पर डायमंड का मिंट मार्क आपको देखने को मिलेगा। और ये एक रेयर कैटेगरी का सिक्का है। अभी सिक्के की काफी ज्यादा बाजार में मांग है, coin कलेक्टर के बीच में ये सिक्का काफी ज्यादा इस समय पॉपुलर है। अगर हम बात करें एक दो साल पहले की तो इस सिक्के पर ज्यादा लोग ध्यान भी नहीं देते थे, लेकिन सिक्का शुरुआत से ही काफी कम देखने को मिलता है और रेयर कैटेगरी का सिक्का है। एक दो साल पहले सिक्का आराम से डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ रुपए तक मिल जाता था, लेकिन वर्तमान समय में सिक्के की कीमत फाइन से लेकर यूएनसी कंडीशन में काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। और मैं आपको बता दूं भविष्य में इस सिक्के की कीमत में और ज्यादा तेजी आने वाली है। जितने भी रेयर कैटेगरी के सिक्के हैं उन सब की कीमत आप देख रहे होंगे लगातार बढ़ती जा रही है। उसी प्रकार का ये सिक्का भी है।
अगर आपके कलेक्शन में सिक्का मिसिंग है तो ये सिक्का आपको जरूर कलेक्ट करना चाहिए 25 पैसे का, क्योंकि फिर फ्यूचर में या हो सकता है कुछ समय बाद इसकी कीमत तेजी से बढ़े तो फिर ये आपकी जेब पर भारी पड़ेगा। मैंने अपनी वीडियो के माध्यम से काफ़ी बार आपको बताया है कि सिक्कों को कलेक्ट करने का एक सही समय होता है, लेकिन बात यही है कि लोगों को समझाया जाता है, लोग ध्यान नहीं देते हैं और जब कीमत बढ़ती है फिर उनको वो महंगा लगता है। सीधी सी बात यह है। बहुत सारे मेरे ऐसे जानकार हैं जिनको मैं समझाता हूँ कि रेयर सिक्का है, अभी आप इसको कलेक्ट कर लो, लेकिन वो ध्यान नहीं देते हैं, वो किसी और दूसरे सिक्कों पर ही ध्यान देते हैं। फिर जब उस सिक्के की कीमत बढ़ती है फिर वो मांगते हैं, फिर कहते हैं तो बड़ा महंगा है, आप तो उतने का बता रहे थे उस दिन 1500 का, अभी 4000 का कैसा हो गया है। ये चीज़ समझने वाली होती है। मैंने अपनी वीडियो में जितने भी सिक्कों की जानकारी दी आज से 4 5 6 साल पहले, आप देखो सभी सिक्कों का रेट इस समय आसमान पर है। जिस समय उन सिक्कों की मैं जानकारी देता था, किसी सिक्के का रेट 250 रुपये, 1000 रुपये, 2500, 3000, इस तरह से रेट होता था, लेकिन वही सिक्के आज 20, 25, 30 हज़ार रुपये तक जा चुके हैं। दोस्तों ये जो 25 पैसे का सिक्का आप देख रहे हैं 1967 का बॉम्बे मिंट का, ये एक रेयर कैटेगरी का सिक्का है और कम से कम एक सिक्का तो आपके कलेक्शन में होना ही चाहिए। कोई भी रेयर सिक्के जो देखो, हर किसी की क्षमता नहीं होती है कि रेयर सिक्के ज़्यादा जमा करने की, लेकिन कम से कम एक सिक्का तो रेयर होना चाहिए। जैसे 25 पैसे का सिक्का है तो ये कम से कम एक सिक्का आपकी एल्बम में होना चाहिए। बहुत सारे ऐसे कलेक्टर हैं जो सीरीज वाइज सिक्कों का कलेक्शन करते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे कलेक्टर हैं जो सिर्फ रेयर ही सिक्कों को अपनी एल्बम में रखते हैं और रेयर सिक्कों की कीमत तेजी से बढ़ती है। तो ये देखिए मेरे कलेक्शन का एक बिल्कुल परफेक्ट यूएनसी कंडीशन का सिक्का 1967 का बॉम्बे मिंट का। बिल्कुल इस तरह का सिक्का है जैसे मिंट से बिल्कुल अभी बनकर आया हो। अशोक स्तंभ की डिटेल देखिए एक बार आप। अशोक स्तंभ के आंख, नाक, कान, बाल एकदम परफेक्ट दिखते हैं। फिनिशिंग देखिए सिक्के की, ये होते हैं एकदम परफेक्ट सिक्के। अब हम बात करेंगे सिक्के की क्या कीमत चल रही है अभी वर्तमान में। तो इसकी कीमत चार सौ रुपये से लेकर बारह सौ रुपये तक चल रही है, फाइन से लेकर यूएनसी कंडीशन में, और इसकी कीमत थोड़ी और बढ़ने को देखने को मिलेगी आपको, क्योंकि रेयर सिक्के की कीमत अब धीरे धीरे बढ़ रही है, लगातार बढ़ती जा रही है। तो इस सिक्के की कीमत हो सकता है क्या दो चार महीने में आपको और ज़्यादा देखने को मिले। आज की जानकारी ये वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके बताना। क्या आपके कलेक्शन में भी 25 पैसे का ये दुर्लभ सिक्का है, ये भी बताना। अगर किसी 25 पैसे के सिक्के की कीमत एक हज़ार रुपये से ज़्यादा है तो वो सिक्का काफ़ी रेयर माना जाता है। आपके कलेक्शन में 25 पैसे का सिक्का है तो नीचे कमेंट करके बताना। और अगर आपने खरीदा किसी कोइन एग्जीबिशन से, किसी कोइन डीलर से या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से, कितनी कीमत पर खरीदा, किस कंडीशन में खरीदा, वो भी नीचे कमेंट करके बताना। आज की इस वीडियो को यहीं खत्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।